राज्य के कल्याण सचिव डॉक्टर अमिताभ कौशल तेतला गांव को गोद लेंगे। इसी के मद्देनजर जिला के डीडीसी परमेश्वर भगत की नेतृत्व में रिपोर्ट तैयार की जा रही है, ताकि रिपोर्ट के आधार पर क्षेत्र का विकास किया जा सके। बताया जा रहा है कि डीडीसी तेतला गांव पहुंचकर तेतला डैम, तालाब, पीएम आवास, राशन कार्ड आदि को लेकर ग्रामीणों से मिले और उनकी समस्याओं को जाना।
गांव में हम लोग पूरा ब्लॉक प्रशासन और जिला प्रशासन की तरफ से सारे पदाधिकारी आए हुए हैं और इसमें जो यहाँ बहुत सारा कुछ नहीं है, वही चीज़ करना चाह रहे हैं। जैसे एक डैम है, उसका सुंदरीकरण होगा, सिंचाई के लिए व्यवस्था होगा और उसी डैम से गांव में भी हम लोग पानी सप्लाई करने का सोच रहे हैं और फिर उस पर पहल होगा और हमारे माइनर वाले इंजीनियर और भी विभाग के इंजीनियर आकर के सर्वे कर।
सरायकेला जिले के चांडिल थाना क्षेत्र के हाईवे के पास एक बैग में शव मिलने से इलाके में सनसनी मच गई, जिसके बाद मामले की सूचना पाकर पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं पुलिस का कहना है कि शव को देखकर यह पहचान कर पाना मुश्किल है कि यह महिला का या फिर पुरुष का शव है। सरायकेला के खरसावां जिले के आदित्यपुर शहरी स्वास्थ्य केंद्र के डॉक्टरों की बड़ी लापरवाही सामने आई है। बताया जा रहा है कि खून से लथपथ एक व्यक्ति इलाज के लिए अस्पताल पहुंचा तो वहां कोई डॉक्टर मौजूद नहीं था। घंटों इंतजार करने के बाद वहां पर मौजूद गार्ड ने किसी तरह से घायल व्यक्ति का इलाज किया। घंटों बाद प्रभारी डॉक्टर मीरा मुर्मू जब अस्पताल पहुंची तो मीडिया वाले को डॉक्टर नहीं रहने पर सवाल किए। अस्पताल में डॉक्टरों की कमी का हवाला देते हुए अपना पल्ला झाड़ लिया। बोकारो के तेनुघाट के गेस्ट हाउस में बेरमो को, कोयलांचल की तरफ से क्षत्रिय मिलन समारोह कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम मुखिया ललन सिंह की अध्यक्षता में हुई। इस दौरान पूर्व विधायक माधव सिंह ने कहा कि क्षत्रिय हमेशा देश के लिए मर मिटने को तैयार रहता है, लेकिन आज खुद आपस में मिलकर नहीं है। इससे क्षत्रिय समाज को ही नहीं बल्कि पूरे देश को नुकसान पहुंच रहा है।
आज क्षत्रिय समाज का जो संगठन का व्यवस्था ये किया गया, सब समाज को जुटाया गया, इससे मैं बहुत खुश हूँ। और राजपूत समाज ये संगठन हर एक गरीब परिवार को किसी भी पढ़ाई लिखाई, गरीब के शादी ब्याह जो भी बेटी की होगी, सब में सहयोग कर किया जाएगा। हम संगठन मजबूत होकर अपने गरीब, अपने से छोटे परिवार जो गरीब हैं उनको सहयोग करेंगे। हर क्षेत्र में कोई बीमार है उनके यहाँ अगर देखने जाएं तो ये नहीं कि खाली हाथ जाएं, उनको उनके लिए।
सरायकेला खरसावां जिला के कुकड़ू प्रखंड में ग्राम प्रधान महासभा का मिलन समारोह का आयोजन किया गया। समारोह की अध्यक्षता ग्राम प्रधान महासभा के प्रखंड अध्यक्ष सुसेन कुमार महतो ने किया। इस दौरान कई सरकारी योजनाओं के मुद्दों पर भी चर्चा की गई।
देखा जाएगा तो हम इसका डट कर मुकाबला करेंगे।
अब तक के बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत और बने रहे NATION NEWS के साथ। नमस्कार।